NewsClick में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ है विख्यात मराठी लोकशाहीर संभाजी भगत। इनसे हम कई मुद्दों के बारे में बात करेंगे। तर सुरुवात आपण करूयात आपल्या वाटचालीबद्दल. साधारण आपल्याला आम्हाला आयडिया आहे की आपण मुंबईमध्ये गेलात, आंबेडकर कॉलेजमध्ये होतात, सिद्धार्थ विहार हॉस्टेलमध्ये तुम्ही होतात, पण त्याच्या आधी जेव्हा तुम्ही साताऱ्यामध्ये होतात, लहू गावामध्ये, तेव्हा तिथे असे कोणते प्रसंग होते, घटना होत्या किंवा तिथलं वातावरण कसं होतं ज्याच्यामुळे तुमची संवेदनशीलता अशा पद्धतीने विकसित झाली आणि तुम्ही या वाटचालीकडे वळलात, त्याबद्दल काही सांगू शकता?
माझ्या गावाचं नाव जे आहे महू आहे. महू. आणि साधारणपणे जे साठचं दशक आहे, स्वातंत्र्य मिळाल्यानंतर लोकांच्या खूप अपेक्षा होत्या. आणि मा सातारा जिल्ह्यामध्ये स्वातंत्र्याची चळवळ पण जोरदार झालेली होती. परंतु जातीव्यवस्था जी आहे ती जशी तशी टक्क होती. आणि मी माझ्या लहानपणी अनेक म्हणजे अनेक प्रसंगांना तसं सामोरा गेलेलो आहे. म्हणजे गावामध्ये आमची वस्ती वेगळी आहे. पाणीवरून पाजलं जात होतं. वस्त्या वेगळ्या, पाण्याच्या विहिरी वेगळ्या आणि शाळेतसुद्धा वेगळं बसवणं, शाळेतसुद्धा वेगळ्या पद्धत म्हणजे दोन भांडी होती, सवर्ण मुलांसाठी एक आणि आमच्यासाठी एक. तर हे मी लहानपणी स्वतः जगलो आहे. साधारणपणे पंच्याहत्तर नंतर हा अशा प्रकारचे जे भेदभाव आहेत ते थोडे थोडे कमी होत गेले. परंतु अर्थव्यवस्था जी आहे त्यातनं तुम्हाला वजा केलं जातं. तुम्हाला तिथलं सामाजिक जीवन आहे त्यातनं तुम्हाला वजा केलं जातं. गावाची जी काही कल्चरल जे जीवन आहे त्यात तुम्हाला अजिबात एंट्री नसते. म्हणजे एक प्रसंग मला जो अजून टक्का आठवतो, आमच्या गावामध्ये सांप्रदायिक भजन होत असे आणि या सांप्रदायिक भजनाच्यामुळे एक ज्याला काय म्हणतो हरिनाम सप्ताह जो आहे तो व्हायचा. मला लहानपणापासूनच संगीताची खूप आवड म्हणजे झाली होती. मला माहीत नाही ते का झाले नाही कशामुळे, पण मी गावातली गुरं चारण्याचं काम करायचो, त्यामुळे मी रानात एकटाच असायचो. त्यातनं गाणं माझ्यासोबत आलं असावं असं मला वाटतं. आणि त्यामुळे मला काही वाजलं की त्या दिशेने मी जायचो. आणि माझी आई खूप याला खूप घाबरायची, कारण रात्री कुठेही काय वाजलं की मी झोपेतून जागा व्हायचो आणि त्या दिशेनं चालत जायचो. मग मी कशाला घाबरायचो का नाही. तर गावामध्ये या सांप्रदायिक सप्त्याच्या वेळेस मला मृदंग जे आहे त्याचा खूप आवाज आवडतो आणि त्या कीर्तन असतं ना त्या कीर्तनामध्ये खूप लोक पार्टिसिपेट होतात. परंतु तिथे कसं होतं की कीर्तन पण आम्हाला लांबून पाहायला तर मला ते मृदंग वाजवणारा जो माणूस त्या दिवशी होता तो अतिशय चांगला वाजवत होता. तर मी त्या नादात पुढे सरकत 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 गेलो आणि ते जिथे ते मृदंग वाजतो आहे तिथे मी तिथपर्यंत पोचलो. कोणाच्या लक्षात नाही आलं. आणि ती मृ जे तबला लावायसाठी किंवा मृदंगाची जी चाटी आहे ती लावण्यासाठी एक हातोडी असते. आणि गावामध्ये नवीनच त्यांनी असे सतरंजी आणली होती छान. आणि ती हातोडा माझ्या हातात आला आणि त्या ठेका धरता धरता ते हातोड्याच्या ठेक्याने ती सतरंजी थोडीशी <laughs> ते फाटली थोडीशी. आणि ते एका माणसाच्या लक्षात आलं. तर ते त्याने बघितलं की ते हे पण फाटलेलं आहे आणि हा पोरगा तर त्याने मला तिथे मारला खूप. आणि मग माझ्या आईला पण खूप ओरडले. माझ्या दुसऱ्या दिवशी पण माझ्या आईला विचारायला लागले तू कसं काय मुलाला घेऊन आलीस? वगैरे वगैरे. कीर्तन बाटतं अमुक तमुक. तर मी हे बघितलं होतं त्यावेळेस. म्हणजे संगीत ही सर्व मानवांसाठी अशी सगळ्यांसाठी खुली गोष्ट आहे. पण त्यातनं सुद्धा तुम्हाला वजा केलं जातं. तर असे अनेक गोष्टी आमच्या जे गाव आहे त्या गावामध्ये वेगळी म्हणजे मराठा लोकांसाठी एक वेगळा हौद होता. आणि आमची विहीर होती. तर दुष्काळ बहात्तरचा पडला. तर पाणीच नाही. पण आमच्या विहिरीला पाणी चांगलं होतं. कारण आमची विहीर आहे ना ती पाणलोट क्षेत्राच्या अशा ठिकाणी होती की जिथे जरा म्हणजे मला आता लक्षात आलं की तिथे वॉटर लेवल वरती असावी. आणि चांगलं पाणी होतं तिथे. आणि ओढा बाजूने जात असल्यामुळे तिथे वॉटर लेवल चांगली. तर कुठेच पाणी नव्हतं. आणि आमच्या विहिरीला पाणी होतं. तर सगळी मराठ्यांची जी माणसं आहे ती आमच्या विहिरीवर गुरांना पाणी पाजायला घेऊन यायची पण स्वतः नाही प्यायचे. म्हणजे जनावरं आणि आम्ही असं ते इक्वेशन माझ्या लक्षात आलं. आणि मग बहात्तरच्या नंतर साधारणपणे पं चौऱ्याहत्तर पंच्याहत्तरच्या काळामध्ये मी जेव्हा म्हणजे आठवी नववीला पाचगणीला आलो तेव्हा थोडंसं मला जागरूक झालो होतो मी की हे अशा प्रकारचे अधिकार काही कोणाला मागायचे नसतात. आणि मी पहिल्यांदा गेलो आणि डेअरिंग करून मी हौदाला तिथे पाण्याला भांडं लावलं त्या नळाला. तर सगळे आमच्या आमच्या तिकडची सगळी माणसं आमच्या घरची माणसं खूप घाबरले होते आणि ते म्हणले कशाला करतो हे सगळं तू असं? पण तेव्हा एक गोष्ट लक्षात आली की त्यांच्या पण लक्षात आली जे लोक विरोध करत होते त्यांच्या. ते म्हटले मी म्हटलं की तुम्ही जर मला काय केलं ना आता तर मी पोलीस स्टेशनला जाईन. तर मग त्यामुळे तर हे असे बऱ्याचशाच गोष्टी माझी आई सुरुवातीला दुसऱ्यांच्या शेतात कामाला जायची. मग तिने हळूहळू भाजी विकायला सुरुवात केली. आणि मग तिच्याबरोबर मला जावं लागायचं. तर मी बघायचो की आमच्या इकडची भाजी ते घ्यायचे पण भाकरीवरूनच वाढायचे. <laughs> आणि पैसे नव्हते तर ज्वारी भात हे देऊन ते एक्सचेंज करायचे. ह्या यात मी काही कुठल्या जातीला किंवा कुठल्या ही सिस्टम जी आहे माझ्या लक्षात आलं की ती माणसं आजही खूप चांगली आहेत. आता मी गेलो तर मला खूप प्रेम करतात. माणसं वाईट नसतात. त्या सिस्टममध्ये ती माणसं जातात आणि ती वाईट होतात. आणि त्यामुळे मला माझ्याशी कोणी वाईट वागल्याबद्दल माझ्या मनात कडवटपणा अभ्यास केल्यानंतर व्हायला माझा कडवटपणा काही राहिला नाही. आणि मी आत्ता जातो तुम्ही सगळ्यांनी आता मी सगळ्यांच्या घरी जातो. हा जो बदल आहे या बदलाच्या पाठीमागे सुद्धा खूप मोठी चळवळ आणि खूप काम करण्यात आलेलं आहे. हे असाच बदल झालेला नाही. तर हे लहानपणाचे काही गोष्टी ज्या तुम्ही मला विचारल्यात तेवढ्या जेवढ्या मला आठवतात तेवढ्या. पण जातीव्यवस्था आणि अस्पृश्यता अस्पृश्यता गेली तरी जातीव्यवस्था तशीच्या तशी टक्का आहे. म्हणजे तिचा कॉन्टेंट जात नाही आहे तिचा फॉर्म बदलतो आहे. आकृतीबंध फक्त बदलतो आहे परंतु ती आशयामध्ये तिचा जो आशय आहे तो जसा तसा मनामध्ये सापासारखा डूख धरून आहे लोकांच्या. आणि ती सिस्टम आहे त्यात कुठली जात एक कुठला एक माणूस मला असं वाटत नाही.
अ, एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी, आपने बहुत तरीके के माध्यमों के साथ काम किया है, आपने झुग्गियों में, गाँव में जाके परफॉर्म किया है जहाँ पे दर्शक संख्या काफ़ी कम थी, लेकिन उनका उनके साथ आपका डायरेक्ट और लाइव कांटेक्ट था। अ, दूसरी तरफ आपने फिल्मों के साथ भी काम किया है जहाँ पे आपका दर्शकों के साथ लाइव और डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं था, लेकिन फिर भी वो आपको लाखों लोगों तक उस, उस फिल्म ने आपको पहुँचाया है। तो आप किस माध्यम में ज़्यादा कंफर्टेबल हैं और आपके हिसाब से कौन सा माध्यम ज़्यादा इफ़ेक्टिव है?
माध्यम के बारे में अगर बात करते हैं तो मुझे कोई भी माध्यम अस्पृश्य नहीं है। जो माध्यम जिधर चलता है, अभी मैं यहाँ आया तो मैं कैमरे के सामने हूँ, लेकिन यही दिल्ली के कोई एक झुग्गी झोपड़ी में जाता था, हाथ में एक छोटा सा डफ लेके मैं उधर लोगों के लिए गाता था। तो जो जिस परिस्थिति में मैं हूँ वो परिस्थिति में जो मेरे सामने है वो मैं किसी को बोलता नहीं कि ये ये नहीं वापरेगा, ये नहीं करेगा, ऐसा नहीं। जिधर से भी हम पहुंचना चाहते हैं मासेस के पास, जिधर से भी हम पहुंचने की सुविधा है वो सुविधा वापरनी चाहिए। इफेक्टिव माध्यम तो आपको मालूम है ये डिजिटल माध्यम है इफेक्टिव तो सबसे, क्योंकि अभी रिकॉर्ड किया तो सालों साल हज़ारों साल ही रहेगा।
वैसे मैं एक प्रोग्राम कर दूँ तो लोग मुझे याद रखेंगे, लेकिन बुढ़े लोग मर जाएंगे तो बच्चे लोगों को याद नहीं रहेगा। तो या इफ़ेक्ट भी कम है। और अभी तो डिजिटल सबका ही माध्यम डिजिटल हो गया है। मैं not necessary कि ये मतलब जो गरीबों का माध्यम डिजिटल नहीं, ऐसा हम नहीं बोल सकते। जैसे मिडिल क्लास का, अपर मिडिल क्लास का, रिच क्लास का, अपर कास्ट का, अपर क्लास का माध्यम जैसे डिजिटल है, वैसे लोगों के हर एक घर में अभी मोबाइल है, तो वो अभी वही बन गया है। तो इफ़ेक्टिव माध्यम के बारे में ये तो डिजिटल है। और सिनेमा में जो काम किया है, मतलब मैं रास्ते पे भी गाता हूँ, मैं स्टेज पे भी गाता हूँ, मैं नाटक भी किया है और मैंने सिनेमा भी किया। तो उसमें मुझे लगता है कि जब जब परिस्थिति जिस तरह से आई, वो परिस्थिति को टैकल करने के लिए मैंने वो किया। तो मैंने ऐसा नहीं किया कि नहीं नहीं अभी मैं रास्ते पे गाता हूँ तो I am street singer, so क्यों करना है प्रोसीनियम। जब मैं शिवाजी अंडरग्राउंड किया या मैंने जलसा जब भी बनाया, तो मेरे कुछ डॉगमेट दोस्त हैं जो मैं संगठन में काम कर रहा हूँ, अलग अलग लोग जो वो तरीके से, तो वो लोग बोले नहीं नहीं अभी ये तो गया, क्योंकि अभी वो पॉपुलर इसमें गया है, अभी तो ख़त्म, अभी ये कुछ नहीं करेगा, ये तो बिक गया, ये तो बिक गया। मतलब जो अलग अलग तरीके के जो डॉगमैट्स हैं हमारे सोसाइटी में, ये डॉगमेटिक लोग जो होते हैं वो हर, हर एक सोसाइटी में होते हैं। वैसे पुरोगामी जो सर्कल्स है उसमें भी डॉगमेट है। ये डॉगमेटिक लोग कुछ करते नहीं, जो कुछ नया करते उसको गाली देते हैं। फिर मैंने वो शुरू किया, जलसा शुरू किया, तो बोले नहीं ना अभी अभी तो गया, वो बिक गया, अभी सुपारी शायर बन गया। फिर आ, मैंने वो सब काम करते करते मैंने शिवाजी अंडरग्राउंड बनाया, वो देहात में जाके रह के उधर के लोगों को लेके उनके साथ में काम करके मैंने वो शिवाजी को किसानों के कांधे पर लेके आया शहरों में, और वो नाटक अभी भी चालू है, साढ़े सात सौ प्रयोग हो गए। तभी शुरुआत में वो लोग बोले नहीं नहीं अभी तो वो प्रोसीनियम में जाके अभी लटक गया, ये प्रोसीनियम में जाने वाला था, ये ऐसा ही है। मैं बोला <laughs> ऐसा क्या प्रोसीनियम में जाने से आदमी अस्पृश्य होता है क्या? फिर बाद में मैंने फिल्म किए तो तो बहुत ही बहुत ही गाली, लेकिन जैसे जैसे मैंने काम किया वो फिल्मों के जो भी काम किया वो काम एकदम अच्छा हुआ, लेकिन मैं उधर नहीं रुका। मुझे जो बोलना बोलने का था, जिस माध्यम में बोलने का था, मैं बोला और वापस जाके मैं मेरे बस्ती में काम शुरू किया। मतलब एक साइड में मैं टीवी पे आता हूँ या सिनेमा में लिखता हूँ या गाता हूँ व्हाटएवर, लेकिन वेरी नेक्स्ट डे मैं आपको बस्ती में दिखूंगा। मेरा ग्राउंड बस्ती है, मेरा जो प्लेग्राउंड, मेरा मतलब जो मेरा मैदान है, वो मेरा जो युद्ध भूमि हमारी वो है। तो हम उधर ही उधर से हम लोग ऑपरेट करते हैं। हम उधर जाते हैं, हम शिवाजी मंदिर में जाके प्रस्तावितों को भी दो चार मार के वापस आके उधर रास्ते पे खड़े रह जाते। तो क्योंकि हमारे लोग रास्ते पे हैं, हमारी बहनें रास्ते पे हैं, इसलिए हमको रास्ते पे काम करना पड़ेगा। लेकिन it is not necessary that कि you stuck to that thing. परिस्थिति जैसा बदलता है वो पर, बदल बदले हुए परिस्थिति को समझना चाहिए। अभी पहले स्ट्रीट थिएटर का ग्रुप था, अभी एक चैनल होना चाहिए मेरे पास में, लेकिन नहीं है। <laughs> अभी एक चैनल बना के हम लोग काम करना चाहिए था। जैसे कोई ऑर्गेनाइजेशन है समझो, तो पहले हम लोग बहुत सारे लोग जो है पुरोगामी लोग, वो लोग इकट्ठा आते थे, स्ट्रीट थिएटर बनाते थे, झुग्गी झोपड़ी में जाते थे। अभी स्ट्रीट थिएटर नहीं है। मुझे लगता है हर एक के पास में एक चैनल होना चाहिए, हर एक ग्रुप के पास में एक चैनल होना चाहिए, वो लोगों के पास में एक कैमरा होना, छोटा मोटा कैमरा होना चाहिए और वो लोग डिजिटली काम करना चाहिए, क्योंकि परिस्थिति बदली है। तो ये जनरली लोगों को आ, मतलब इस देश के जो तरक्की पसंद लोग हैं, पुरोगामी बोलते हैं, इन लोगों को बदलने के लिए बहुत टाइम लगता है। और जिनको हम ट्रेडिशनल या जो मतलब बैकवर्ड थिंकिंग रखने वाले, ये जाति धर्म के झगड़े करवाने वाले, जो जो लो कॉन्शियसनेस है, ऐसे लोग ये सब इस्तेमाल करने में बहुत आगे है। तो ये लोग डिजिटली बहुत आगे है, वो बहुत आगे है। और ये जो बदलना चाहती है दुनिया को, एक नई दुनिया बसाना चाहते हैं, वो लोग एकदम बैकवर्ड है। वो बोलते हैं कि हमारे पास में संसाधन नहीं है, लेकिन संसाधन की बात ही नहीं है। समझो अम्बेडकराइट पार्टी है, बीएसपी जैसा, वो यूपी में चीफ मिनिस्टर बने थे, तभी प्लान करके दलितों के लिए एक टीवी सेंटर बड़ा बनाना चाहिए था और वो चलाना चाहिए था। सीपीआई सीपीएम 25 साल तो बंगाल में दे रूलिंग दैट स्टेट, और इस पे तो एक लेफ्ट का बड़ा ऐसा जो जैसा जी टीवी है, ऐसा ऐसा एक चैनल होना चाहिए था ना।
हाँ, जैसे आपने ये हमेशा कहा है कि आप डिस्टर्ब करने के लिए आए हैं, एंटरटेन करने के लिए नहीं आए हैं। और हम भी जैसे बोलते हैं कि कविता या कोई भी कला जो होती है वो एक ज़रिया होता है आपका विरोध दर्शाने का, आपका Resistance का, डिसेंट का। पर हम ये समझ के चलते हैं इस वक्त कि जो इंसानों की जो संवेदनशीलता है, जो संवेदनाएं हैं, उनको पुकार रहे हैं हम किसी भी कला के माध्यम से या कविता के माध्यम से। बट आज के दौर में जब बोला जाता है कि इंसान की संवेदना या चेतनाएं खोखली होती जा रही है या मरती जा रही है, आपको लगता है क्या ये एक इफ़ेक्टिव ज़रिया रहेगा आर्ट फॉर्म या कविता?
देखिए अभी ये जो क्राइसिस है, पूरे ह्यूमन रेस का क्राइसिस है। ये कोई इंडिया का या महाराष्ट्र का या दिल्ली का क्राइसिस नहीं है। ये ह्यूमन रेस का क्राइसिस है, क्योंकि ये क्राइसिस इकोनॉमिकल होता तो उसकी कुछ, उसका कुछ तो एक चीज़ मतलब एक उत्तर उसका मिल जाता था, जवाब मिल जाता था। ये कल्चरल होता, ये इकोनॉमिकल होता, ये पॉलिटिकल होता तो मिल जाता। ये क्राइसिस फिलोसॉफिकल है और इंसान को अभी तय करना है कि जीना है तो क्यों जीना है, क्यों जीना है, ये प्लेनेट पे हम क्यों है। तो ये फिलोसॉफिकल क्राइसिस जैसे आता है, बार बार आया है। इंसानों के बड़े बड़े युद्ध हुए हैं, वो उसके कारण हुए हैं। उसको समझ में नहीं आया, इंसान को समझ में नहीं आया कि मैं क्यों जी रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ वो धर्म है क्या <laughs> या धर्म के परे और कुछ है। तो वो क्राइसिस को समझने के लिए तुमको कल्चर ले जाना पड़ेगा। तो ये इसको अपील करने का जो है ना, अपील हो सकता है, अपील होएगा, टीवी से भी होगा, गाने से भी होगा, रास्ते में भी होगा, अपील होगा। लेकिन इसको ये जो जो पॉलिटिक्स बोलते हैं हम लोग, जो प्योर पॉलिटिक्स बोलते हैं, वो उसका आंसर नहीं है, कल्चरल पॉलिटिक्स उसका आंसर है। तो ये नया कल्चर का पॉलिटिक्स पॉलिटिशियंस बनाने पड़ेंगे। ये पुराने जो ये जो लोग हैं ना, पुरोगामी बोलते हैं या जो भी जो भी बोलते हैं, वो कुछ खराब लोग नहीं है। वो समझदारी उनका डॉगमेटिक है, वो डॉगमेट से या समझना नहीं चाहते वो वो बुढ़े लोगों को निकल जाएंगे, नए लोग आएंगे तो ये समझेंगे कि ये देश कल्चरल पॉलिटिक्स से चलता है और पूरा दुनिया में भी क्राइसिस है फिलोसॉफिकल, ये कल्चरल पॉलिटिक्स से वो निकल जाएगा। आप वो सोचेंगे कि कल्चरल पॉलिटिक्स क्या है, <laughs> आप पूछेंगे मुझे, तो ये कल्चरल पॉलिटिक्स ये होता है कि जो प्योर पॉलिटिक्स, जैसे कि हम लोग इलेक्शन करते हैं तो इश्यूज़ क्या होते हैं हमारे हमारे इश्यूज़ होते हैं कि ये महंगाई है, ये है, तो वो तो है भौतिक चीज़ है तो है। तो भौतिक चीज़ों के बारे में इंडस्ट्रियल सोसाइटी में बहुत डिमांड किए हम, और कुछ कुछ चीज़ें मिल गई, कुछ चीज़ें नहीं मिल गई, लोग पावर्टी के अंदर रह गए। लेकिन सिर्फ सिर्फ एंड सिर्फ मटेरियल चीज़ों से लोग गरीब नहीं होते हैं, वो कल्चरल एनवायरनमेंट से उसको बाहर निकाल के, उसको से पानी में से मछली निकाल के बाहर रखते हैं, वो तड़पड़ तड़प जाता है। वैसे कल्चरल एनवायरनमेंट जो होता है देश का या समाज का, उससे भी लोगों को डिप्राइव किया जाता है।
तो ये इश्यूज सिर्फ सिर्फ मटेरियल इश्यूज जो है उसके साथ में जब हम काम करते हैं, बात करते हैं, तो उससे सिर्फ मटेरियल इश्यूज से नहीं, तो ये कल्चरल इश्यूज भी एक मटेरियल इश्यूज इतने ही इम्पोर्टेंट है। और दुनिया में अगर कुछ चेंज लाना है तो पहला तो इस सभी जगह हुआ है कि पहले कल्चरल रिवोल्यूशन आता है, उसके बाद में एक पॉलिटिकल रिवोल्यूशन आता है। लेकिन अभी कल्चरल पॉलिटिकल कल्चरल पॉलिटिक्स का रिवोल्यूशन आना चाहिए। जैसे माओ ने पहले एक पॉलिटिकल रिवोल्यूशन किया, उसके बाद में ध्यान में आया, बोला कल्चरली हम लोगों का बहुत प्रॉब्लम है, बाद में कल्चरल रिवोल्यूशन किया। आज इसकी बहुत ज़रूरत है। मैं ये नहीं डिनाई करता हूँ कि मटेरियल चीज़ों चीज़ों के लिए लड़ना बेफिजूल है, नहीं, उसके लिए लड़ना ही पड़ेगा, लेकिन उतना ही वैल्यू हमको कल्चरल जो इश्यूज़ है, माइंड के इश्यूज़ है, फिलोसॉफी के इश्यूज़ है, हम लोग कभी सोचा ही नहीं है कि मतलब जो लोग अभी राज कर रहे हैं, कल्चरल राज कर रहे हैं, वो गलत है, गलत है, लेकिन वो बोलते हैं मृत्यु के बाद में इंसान किधर जाता है। <laughs> गलत बोलता है लेकिन बोलता है ऊपर स्वर्ग है करके, और उसके गाने हैं, उसका सब कुछ है, उसका एक फिलोसॉफी बनाया वो लोग। हम लोग लोगों को बहुत सारे प्रश्न है ये टाइप के, और क्यों जी रहा हूँ, एक लाइफ आप किसी भी इंसान को तो क्यों जी रहा हूँ, वो लोगों के पास में कुछ ना कुछ एक आंसर देते हैं, गलत है, उससे कुछ इंसान का भला नहीं हुआ है, लेकिन हम लोगों को एक नया तरीके से फिलोसॉफिकली ह्यूमन बीइंग को अंडरस्टैंड करने के लिए तैयार होना चाहिए। और जैसे मटेरियल इश्यूज है वैसे हमारे जो सोशल और कल्चरल इश्यूज है उसको हम बैलेंस करना पड़ेगा तो लोग सुनेंगे।
ओके.
हमारे देश में जस्ट ऐसा इससे कुछ मतलब ये टैक्स बढ़ाया इसलिए सरकार गिर गई या सरकार आई, ऐसा नहीं हुआ है। राम मंदिर का इशू होता है, बाबरी मस्जिद को गिराया जाता है, एक पार्टी सत्ता में आ जाती है। आयदन में ये ये ट्रांसफॉर्मेशन इस तरह से होता है। तो कल्चरल इश्यूज मैं नहीं, ये मैं कॉन्फ्लिक्ट करो करके नहीं बोल रहा हूँ, कल्चरल कॉन्फ्लिक्ट करो ये नहीं मैं बोल रहा हूँ। I am not talking about cultural conflicts बनाओ, लेकिन ऑल टुगेदर ह्यूमन रेस का जो कल्चर, जो फिलोसॉफिकल क्राइसिस है उसके बारे में थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा। और मैं तो कोई फिलोसॉफर नहीं हूँ, लेकिन एज अ पोएट मुझे लगता है कि ये हमारे पूरे रेस के सामने ये प्रॉब्लम है। ये सरकारें, फासिस्ट सरकारें आती है, वो आएगी, वो जाएगी, लेकिन ये क्राइसिस कंटिन्यू रहेगा।
वही जैसे हम बात करते हैं इस चुनाव की भी बात करते हैं, मैं बोल रही हूँ जबकि ऐसा माना जा रहा है कि इंसानों की चेतनाएं मर रही है, क्योंकि इसका रीज़न भी है, जैसे एनडीए वन का जो पूरा टेन्योर था उसमें हमने देखा कि अल्पसंख्यकों पर और दलितों पर काफ़ी हमले हुए, उनको अलग-अलग तरीके से टारगेट किया गया, लेकिन हमने ही वापस इसी सरकार को बहुत ही स्ट्रॉन्गर मैंडेट के साथ वापस लाया है। आपको क्या ये डरावना लगता है? आप इस डेवलपमेंट को कैसे देखते हैं?
वो चुन क्या है इसका मुझे डर इतना नहीं है जितना जो उनको विरोध कर रहे थे वो जो फ्रैगमेंटेड हो गए हैं उसका मुझे ज़्यादा डर लगता है। मुझे उनका चुन क्या ना तो मतलब वो कैसे भी आ सकते क्योंकि उनका संगठन है, उनके पास में एक वो 1925 से वो काम कर रहे हैं, पांच पीढ़ियाँ उन्होंने दे दिए हैं और त्याग किया है, और उसके बाद में उनका सरकार आया है, तो दो बार सरकार आया तो वो अभी नीचे तक गए हैं। भले हम उनके विचार के साथ में सहमत नहीं है और जरा भी सहमत नहीं, मैं भी नहीं हूँ, लेकिन एक कॉन्क्रीट कंडीशन को देखना पड़ेगा ना कि भाई ये इतना साल से काम कर रहे हैं और ये अंदर काम कर रहे हैं, नीचे काम कर रहे हैं और उसका रिजल्ट है। और ये जो उसको विरोध कर रहे हैं, इंसानियत चाहते हैं, सब कुछ चाहते हैं, अच्छा विचार है, लेकिन वो लोग एक दूसरे का मुंह नहीं देखते, वो टूट टूट गए। हर एक का मतलब वो कैसे पुरोगामी है कि पावर सीकर, हमको पावर मिलना मांगता है, इसके लिए हम अलग से लड़ेगा, हमको वो कुछ भी मतलब जो रोल ऑफ अपोजिशन है वो प्ले ही नहीं करते, वो पार्ट ऑफ उनका ही बी टीम जैसा काम कर रहे हैं। तो मुझे डर वो बी टीम बनने का है कि जो डिसेंट रखते हैं वो लोग इकट्ठा नहीं, उसका डर है मुझे। वो चुन क्या है, वैसे दुनिया में बहुत बार आए गए लोग, वो आएंगे क्योंकि उनके पास में पूरा सिस्टम है, उनके पास में तरीका है, उनके पास में यंत्रणा ही है, रिसोर्सेस है, उनके पास में टीवी चैनल है, उनके पास में कारपोरेट सेक्टर है, उनके पास में अमेरिका का पूरा गाइडेंस है, पूरा सपोर्ट है। तो इसमें ये चुन के आना, वो मैंडेट लोगों से लिया है या ईवीएम से लिया है, वो मेरे फर्क नहीं पड़ता है। और ईवीएम भी मैनेज करने के लिए तो संगठन चाहिए ना, <laughs> यंत्रणा होगी तो यंत्रणा है उनके पास में।
और जैसे उत्तर प्रदेश जैसे स्टेट में जहाँ पे जातीय समीकरण ज़्यादा असरदार होते हैं, महाराष्ट्र का थोड़ा सा अलग है, वहाँ पे भी अ, समाजवादी पार्टी या बहुजन समाज पार्टी अपना अ, जो वोटर बैंक है, वोट बैंक है, उसको अ, रखने के लिए काफ़ी संघर्ष किए कर रहे हैं, वो उतना नहीं कर पा रहे हैं, उनसे उनके हाथ से छूट छूटा जा रहा है। आपको क्या लगता है इसके पीछे क्या वजह है?
देखिए, मैंने मैंने उसका आंसर दिया है क्योंकि आ, फासिस्ट फोर्सेस जो होते हैं, ये बहुत कमिटेड होते हैं। उसके पीछे उनका बहुत बड़ा मतलब जो कैपिटल होता है, कैपिटलिस्ट लोग भी रहते हैं और ये कैपिटल क्राइसिस में वो लोगों को निकालते हैं बाहर। तो चाहे वो वंचित बहुजन आघाड़ी होने दो, चाहे वो मायावती जी और सपा के लोग होने दो, आ, मुझे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं लगता है क्योंकि संगठन के बिना किसी एक बड़े चुनाव को सामने लाना और उसमें हम सक्सेस हो जाएंगे क्योंकि हमारे सभाओं में ज़्यादा लोग आते हैं। ये हमारे सभाओं में जो ज़्यादा लोग आते हैं ये असुरक्षित मास है, ये असुरक्षितता के वजह से आए हैं। ये कोई ट्रेंड या ऐसा मास नहीं है। ये लोगों को लगता है कि ये कोई सेव करेगा, मतलब वो जो इससे कोई बचाएगा हमको, लेकिन ऐसा नहीं होता है। दलितों को और मुसलमानों को ये ऐसे बड़े बड़े पैमाने में मीटिंग में आ गए तो लोगों को लगा कि नहीं नहीं अपने सीट्स अभी निकल जाएंगे क्योंकि इतना वोट है। लेकिन कैपिटलिस्ट जो चुनाव होता है उसका गणित गरीब लोगों का वो उनका गणित है ही नहीं है, वो उनकी ताकत है ही नहीं। वो वो जो लेवल पे कैपिटल चलता है और पैसा चलता है वो नहीं करने वाले। तो ये हवा में जाने का कोई ज़रूरत नहीं। तो मुख्य मुद्दा है कि इसमें जो असुरक्षित मास है, ये असुरक्षित मास को हम लोगों को ट्रांसफॉर्म करना पड़ेगा और इसके लिए लंबा संघर्ष जो है वो लंबा संघर्ष करना पड़ेगा। ये शॉर्ट कुछ कुछ लोग हैं ना वो सब बोलते हैं नहीं नहीं अभी पाँच साल करेंगे उसके बाद में उनको निकाल, वो अपने आप निकल जाएंगे। तो मैं पहले बोल रहा था जब वो आए हैं, पहले जब आए फुल स्पीड में, कांग्रेस के, कांग्रेस भी वही है, तो कांग्रेस के घोटाले और इसके वजह से तो आए उनके पास में सब पूरा इक्विपमेंट्स थे, वो सोशल मीडिया वगैरह सब अमेरिका से ट्रेंड लोग हैं, उनके लोग अमेरिका में हैं, वो ये सिलिकॉन वैली से चला है काम, तो वो तो होने वाला था। तो मैं बोला कि ये जब आए हैं तो ये रहने के लिए आए, ये जाने के लिए नहीं आए, और ये बहुत बड़ा सत्यानाश करेंगे क्योंकि उनका सत्ता आने के बाद में हम हम एक्सपेक्ट करते हैं नहीं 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 वो ऐसा नहीं करना चाहिए, वो तो ह्यूमन राइट्स को रखना चाहिए, वो तो यूनियन को रखना चाहिए, वो हमारे औरतों के अधिकार को नहीं कुचलना चाहिए, दलितों को अच्छा तरह से देखना चाहिए। अरे जिनका कंटेंट ही है, वो खुद उनका कलर ही वो है कि मैं हम रूलिंग क्लास का ही काम करने के लिए आए हैं, वो तुम्हारे काम क्यों करेंगे?
और तुम संगठन नहीं बनाने का और तुम उनको गाली देने का, तो गाली देने से कोई जाने वाला है क्या? तो गा, ये गाली गलौज करने वाले असुरक्षित लोग, ये फेसबुक पे कचरा लिखने वाले, ये लोगों से जाने वाले नहीं है। ये ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है तो बहुत सोच समझ के आ, काम करना पड़ेगा और उसके लिए तैयार रहना पड़ेगा। जैसे अभी हिटलर वो महायुद्ध होने की वजह से वो निकल गए, तभी हिटलर आया तो रशिया कुछ था, बाकी लोग बाकी भी देश लड़ रहे थे। अभी ये तो पूरा दुनिया में राइट विंग है, पूरा दुनिया में राइट विंग है ना, तो ये कुछ अलग क्राइसिस है। एक साइड में एक इकोनॉमिकल क्राइसिस है जो कैपिटलिस्ट क्राइसिस, कैपिटलिज्म का क्राइसिस है, और दूसरे साइड में फिलोसॉफिकल क्राइसिस है। इसमें पूरा ह्यूमन रेस अटक गया है।
एक वेळ खूप कमी आहे तर एक शेवटचा प्रश्न मी फक्त विचारते. खूप सारे आर्टिस्ट किंवा परफॉर्मर्स, सारे कलाकार हे अगदी टॅलेंटेड असतील तरीसुद्धा त्यांचं आयुष्य अगदी अपॉलिटिकल म्हणून काढतात. ते कुठल्याही इशूबरोबर एंगेज करत नाहीत किंवा कुठलीही वक्तव्य करत नाहीत राजकीय पद्धतीची. तर तुम्हाला काय वाटतं, हे घाबरलेले आहेत का इग्नोरंट आहेत, त्यांना समजतच नाही हे करण्याची काय गरज आहे? तुम्हाला काय एक्सपिरियन्स आहे तुमचा?
देखिए, सत्ता बहुत बहुत खतरनाक चीज़ होती है, उसके सामने खड़ा रहना ये कोई खाने की चीज़ नहीं है। अभी बहुत बड़ा कलेजा लगता है। हमको पुरोगामी भी रहने का है और हमको जेल में भी नहीं जाने का है। हम बीच में के लोग हैं और बीच का आदमी कुछ नहीं करता। बीच का आदमी सिर्फ तकलीफ सहता है, मेरे को ये भी करना है वो भी करना है, नहीं नहीं। तो ये जो स्टेटमेंट नहीं कर रहे हैं या जो भी पुरोगामी करके जिनको नवाजा जाता है, वो, वो कब पुरोगामी हो सकते हैं कि जब कविता लिखने से कोई पुरोगामी नहीं होता है, व्यवस्था के खिलाफ में कविता लिखने से कोई पुरोगामी नहीं होता है। वो काम करना चाहिए कल्चरल कल्चरल रिवोल्यूशन के लिए, वो पर्टिकुलरली जाके नीचे काम करना चाहिए, इश्यूज के साथ में रहना चाहिए ना। मैं ये नहीं बोल रहा कि तुम किसी पार्टी का मेंबर बनो, लेकिन जैसे कि भाई हम जो भी गाना लिखते हैं तो वैसे हम लोग संघर्ष के में भी साथ में रहते हैं। अभी हम मैं जो उधर ही झोपड़पट्टी में जाके अपना संविधान का काम कर रहा हूँ और वही गाना लिख रहे हैं, वही संविधान का काम कर रहे हैं। तो इश्यूज़ के साथ में रहना, इसके लिए आ, कुछ लोग खुद को पुरोगामी भी कहना है आइडियाज़, क्योंकि वो चलता है मार्केट में, अभी पुरोगामी चीज़ चलती है, तो फिर मार्केट भी देखना और अपना इमेज भी बनाना और सेफ भी रहना, <laughs> तो ये प्रॉब्लम है। तो अभी इसके बाद में ये चांस नहीं है।
जो है पानी का पानी दूध का दूध हो जाएगा। इसके लिए फासिस्ट लोग आए हैं, वो दूध का दूध पानी का पानी करेंगे, तब मालूम पड़ेगा कौन किधर है।
NewsClick पे हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।